अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम आपके साथ chicken masala recipe शेयर करने जा रहे हैं, जो बहुत ही ज़बरदस्त है, टू इन वन रेसिपी है। आप चाहे तो इससे बिरयानी भी बना सकते हैं, आप चाहे तो इसे नान या रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। Bachelor's के लिए बहुत ही हेल्पफुल रेसिपी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई को अच्छे से हीट कर लेंगे। साथ ही हम इसमें छः से सात टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे। हमने यहाँ कुछ खड़े गरम मसाले ऐड किए हैं, आपके पास जो भी अवेलेबल है आप ऐड कर दें। साथ ही हमने यहाँ दो बड़ी प्याज को अच्छे से ग्राइंड करके इसमें ऐड कर दिया है। ये जो मसाला हम प्रिपेयर कर रहे हैं वो हाफ़ के जी chicken के लिए है। अगर आपकी chicken की क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप जो इंग्रेडिएंट्स है उसकी क्वांटिटी को डबल कर दें। प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे जब तक कि इस तरीके से ऑयल सेपरेट ना हो जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़े टमाटर का प्यूरे। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स करके ढककर पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे पकाएंगे। देखिए जब तक के ऑयल और हमारा प्याज टमाटर सेपरेट ना हो जाए, सेम इसी तरीके से। अब हम इसमें ऐड करेंगे two teaspoon ginger garlic paste. इसे भी हम आधे मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे। भूनने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे chicken, जो कि हमने यहाँ बोन के साथ chicken ली है। Chicken को हमने अच्छे से वॉश कर लिया था। फिर हमने एक लीटर पानी में chicken को ऐड किया है। साथ ही हम यहाँ दो टेबलस्पून विनेगर ऐड करेंगे। साथ ही साथ वन टीस्पून सॉल्ट ऐड करके इसे हम आधे घंटे के लिए भिगो के रखेंगे। फिर हम पानी को डिस्कार्ड कर देंगे। Chicken को एक बार वॉश करके हम इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहे तो chicken वॉश करके भी ऐड कर सकते हैं, मगर जो विनेगर के पानी से हम निकालेंगे तो chicken का फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त आएगा और हमारी chicken जूसी जूसी बनेगी। तो हमने इसे ढककर पाँच मिनट के लिए पका लिया था। देखिए पाँच मिनट के बाद हमारी कुछ chicken twenty two thirty percent तक अच्छे से कुक हो गई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले, जिसमें हमने ऐड किया है शान चिकन मसाले का हाफ़ पैकेट, जो कि हाफ़ के जी chicken के लिए हम यूज़ करेंगे। अगर आपकी chicken एक के जी है तो पूरा पैकेट इसमें ऐड कर दे। साथ ही हमने इसमें ऐड किया है हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, साथ ही ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, साथ ही टू टीस्पून हम इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे, वन टीस्पून हम इसमें सौंफ का पाउडर ऐड करेंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मसालों में ऐड करेंगे हाफ़ कप पानी, ताकि जो हमारे मसाले हैं वो जले ना। साथ ही हम इसे अच्छा सा एक मिक्स देंगे। मिक्स करने के बाद हम ऐड करेंगे वन टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, साथ ही फोर टू फाइव टेबलस्पून और पानी ऐड करेंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स देंगे और दस से पंद्रह मिनट के लिए हम इसे स्लो फ्लेम पे पकने देंगे। देखिए chicken को हम ओपन करते हैं तो जो हमने पानी ऐड किया था और जो chicken से रिलीज़ हुआ था वही पानी में हमें chicken को अच्छे से गला लेना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दही, जो कि हमने यहाँ फोर टेबलस्पून दही लिया है हाफ़ के जी के लिए। इसे हमने अच्छे से फेंट लिया है। एक साइड में हम पहले इसे मिक्स करेंगे, फिर हम chicken के साथ इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
मिक्स करने के बाद अब हम इसे ढककर और 10 मिनट के लिए पकाएंगे ताकि जो हमारी chicken है वो अच्छे से पक जाए। 10 मिनट के बाद चेक करेंगे, देखिए बिल्कुल ज़बरदस्त और बेहतरीन सा हमारा chicken का कलर आया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 3 से 4 कटी हुई हरी मिर्चें, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही हमने यहाँ कटा हुआ हरा धनिया ऐड किया है हाफ हैंड। इसे हम अच्छा सा मिक्स देंगे। तो देखिए मज़े का हमारा बिरयानी का मसाला रेडी है। अगर आपको रोटी या नान के साथ सर्व करना है तो आप इस स्टेज पे 1 कप पानी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें सॉल्ट टेस्ट करेंगे। तो हमें यहाँ सॉल्ट कम लगा, इसलिए हमने यहाँ हाफ टी स्पून से ज़्यादा सॉल्ट इसमें ऐड किया है। इसे हम अच्छा सा मिक्स देंगे और ढककर हम इसे 5 से 7 मिनट के लिए फिर से पकाएंगे ताकि जो मिर्ची और हरे धनिए का फ्लेवर है वो इसमें उतर जाए। तो चलिए 5 मिनट के बाद हम चेक करते हैं। देखिए कितना ब्यूटीफुल सा कलर आया है और बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है। तो देखिए ज़बरदस्त सा हमारा टू इन वन chicken masala बन के रेडी है। बहुत ही सिंपल तरीके से हमने बनाया है और खाने में उतना ही ज़बरदस्त है। Bachelor's के लिए बहुत ही यूज़फुल और हेल्पफुल रेसिपी है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और हमें इसका फ़ीडबैक ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस के लिए हमें फॉलो करें। Thanks for watching.